हुआ है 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 कैसे हैं आप सब मैं आनल शास्त्री आज बीकॉंब से मिश्टर 5 के ओनर्स के विडियारतियों के लिए एक विडियो बना रहा हूं यह विडियो तो यूमन डिसोर्स मैनेजमेट जो पेपर है उसके बारे मैं विडियो बना रहा हूं मैं तो विडियारतियकर्ण अपने सेलेबस पर ध्यान दीजिए गाए तो यूनिट 2 है एक जान की हीडिग है एक विडियो अफ उसमें पहला टॉपिक है यूमन डिसोर्स प्लानिक यहा के बारे में कुछ बताओं तो ध्यान दीजिएगा कि यूमन डिसोर्स प्लानिक में बताने से पहले यूमन डिसोर्स प्लानिक के बारे में कुछ बताओं इसके पहले मेरे मानना है कि यह जो प्लानिक शब्द है इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है कि यह प्लानिक निटानिंग के बारे में आपको सबहों जानना को हज़र हुई. जैसा कि एक अंठीम एक statement ठानिग के बारे में, कि what is planning? Planning क्या है? तो planning is 2 days decision of tomorrow's action. अर्था 2 days decision, अर्था आज लिया जाने वाला दिन है, कि इसके बारे में? For tomorrow's action. आने वाले कल्ब के लिए क्या काम करना है उसके बारे में आज ही हम निर्णे ले रहे हैं यहीं तो प्लानिंग है क्योंकि जो बीच चुका है उसके बारे में क्या प्लानिंग करना तो प्लानिंग हमेशा नियोजन हमेशा हमेशा भविष्टी के लिए करते हैं आने वाले समय के लिए करते हैं तो यह statement क्या कहता है यह statement कहता है कि planning अर्थाक new-gen एक future oriented शब्द है अर्थाक planning हमेशा भविश्ची के लिए आने वाले समय के लिए करते हैं अब इस planning का अर्थ समझ दे के बाद अगर हम इस planning को human resource के साथ में जोड़ दे तो फिर क्या होगा तो human resource planning का मानोस अंसादर के लिए प्लानिक करते रहता भविश्य में मानोस अंसादर की कितनी आवशक्ता पड़ेगी किस तरह के कर्मचारों के आवशक्ता पड़ेगी कब कि कि कपड़ेगी किस पदी के लिए कौन से जगती कि आप सकता होगी इन क्या योगिता होनी चाहिए इन सबों के बारे में विचार करने कि इन सबों के बारे में सोचने विचारने की प्रक्रिया को ही हम लोग क्या समस्वरत नहीं कह सकते हैं human resource planning तो अब इसी प्रकर अब मैं Human Resource Planning के बारे में Human Resource Management के छेकर में जो प्रमुख जो बड़े विद्वानों की परिभाशा को मैं आपके सामने रखना चाहता हूं विद्याति हैं जो आध्यान देंगे इस पर कि सबसे पहले जो पहली परिभाशा कोलमेल सहाब ने दी है उसके बारे में आपका ध्यान आतरशित का बना चाहता है यहां देखा लेगा यहां देखा लेगा यहां देखा लेगा कोलमेल एस डिफाइंड human resource planning as the process of determining manpower requirement and the means for meeting those requirements in order to carry out the integrated plan of the organization ज्यान दीजेगा विज्यातिगन यह कोलमेल सहाब की द्वारा दीगे परिभाशा है तो कोलमेल सहाब ने human resource planning को क्या आया है एक प्रक्रिया करा प्रोसेस प्रोसेस अर्था प्रक्रिया कैसी प्रक्रिया the process of determining manpower requirement and the means अर्था भविष्य में manpower requirement कितने स्रमिकों की आवशक्त प्रक्रिया होगी और फिर उनको एंटर्वीन सब्सक्राइब को कैसे पूर्ती होगी उनके उनके साधन खोजिने की प्रक्रिया को ही कोलमेल सहाब ने human resource planning कहा और ताकि कोई भी संवेटर आपने एक इक इक्रित प्लान अर्था एक इक इक्रित योजना को भली भांती सुच अब ने human resource planning को एक प्रक्रिया का है कैसे प्रक्रिया का है कि भाविष्ट में कितने कर्मचारियों के आवशक्ता होगी और उन आवशक्ताओं की पूर्ती कैसे होगी और क्या साधन होगे इन सब्सक्रें को सुनिशिक करने की प्रक्रिया को ही उनके human resource planning कहा है अग मैं आके बढ़ता हूँ और एक दूसरे प्रभूब विदा स्टोनर शाहत ने क्या परिभाशित कैसा ही परिभाशित क्या इसके बारे में बताना चाहता हूँ स्टोनर डिफाइंड यूमन रिसोर्स प्लानिंग अज ये देकी इंवर्ड़ेट को माशनूर हो रहा स्टोनर साहत ने यूमन रिसोर्स प्लानिंग को एक स्ट्राइटी अर्थात रण नीती कहा है और कैसे रण नीती, क्या चीज के लिए रण नीती फ़र दर एक्विदिशन अर्था कर्मचारियों को हासिल करना, यूटिलाजिशन उनका समुचित सलुपयोग करना, इंप्रूमेंट उनमें सुधार करना, एंड पिजर्वेशन ऑफ एन एंटर्प्राइस यूमन बिसूर्सें, किसी संस्था के यूमन बिसूर्स मानव संसाधन को हासिल करना, उनका समुचित सलुपयोग करना, उनमें सुधार करना, और फिर उन्हें संस्था में संतक्षित अधर्थ बनाया रखने की रणनीती, वो ही यूमन बिसूर्स प्लानिक कहा है. तो इस तरह से विध्यातियों इन दो प्रमुख विद्वानों की परिभाशा पर नजर दालते हैं, गौर फर्माते हैं, तो हम अपने ढग से यूमन बिसूर्स प्लानिक को परिभाशिक कर सकते हैं, और यह परिभाशा मैंने लिखा यहां नीचे ध्यांग दीजिये का, कि यह मैंना अपने ढग से, अपने शब्दों में हम लोग पर इसे परिभाशिक कर सकते हैं, यह वाईची है, दस, यूमन बिसूर्स प्लानिक कैन रिफाइन अपनी वर्तमान स्रिम्कों कर सकते हैं, की स्रंबल से, अपने वर्तमान स्रंबल से लग्षित, डिजायड अर्था, इच्छित या लग्षित स्रंबल की ओर बढ़ती हैं, अर्था दूसरे शब्दों में, ध्यान दीजे का, दूसरे शब्दों में, एक प्रक्रिया है जिसके सहारे एक सर्विठन अभी वर्तमान स्रंबल से आगे बढ़ते हुए लग्षित स्रंबल की ओर बढ़ती है, कदम बढ़ाती है, यहीं human resource planning है, तो विध्यारतियों आज जिन human resource planning है, यह मैंने पुरी सरल सब्दों में समझाने की कोशिश की है, उमीद करता हूं कि यह आपको समझ में आ रहा होगा है, तो यह पहरा topic human resource planning का यह आज खत्म होता है, और आगे भी मैं इस तरह की, मैं पर आगे की topic है, HRM को लेकर के, अपकी unit 2 को लेकर के, मैं आगे की next video मैं आगे की topic को पढ़ा होगा, धन्यवाद!